Hydrogen OS का Android Origin 10 का latest update आया है Redmi Note 5 Pro के लिए जिसे फिलाल में One Day से यूज़ कर रहा हूँ और यहां पर आपको complete battery detail देने वाला हूँ साथ साथ आपको इसके new customization के बारे में बचाने आ रहा हूँ तो वीडियो को फुल एंड टक वाच करते रहे हैं हेलो दोस्तों, I am MK and you are watching Tech Office और आज हम इस वीडियो में बात करने माले One Plus 70 के port ROM Hydrogen OS के बारे में जो की Redmi के Note 5 Pro के लिए आया है जहाँ पर आप दिख सकते हो Android वज़न आपको 10 देखनी को मिल जाता है साथ साथ 5Fab का आपको security patch देखनी को मिलता है वहाँ पर आपको Stormbreaker का kernel यूज़ किया गया है और यहाँ पर build का name आपको देखनी को मिलता है युन्होंने port किया उनका name देखनी को मिलता है यहाँ पर Hydrogen OS का build है वो है B-10.0.0 जो की काफी कमाल का है जो यहाँ पर details प्रोइट कर रहा है और मैं काफी यहाँ से इंप्रेसिव हूँ इस रोम को जैसे सबसे पहले चीज की बात करें तो आप देख से तो Resilent Panel जहाँ पर जितनी भी tab आपने open कर रखें उनके सब के आइकन आपको यहाँ पर देखनी को मिल जाते है युकि आप कुछ इस तरीके से slide कर सकते हो जो कि देखनी में काफी ज़रा अच्छा लगता है जब आप इसे slide करोगे आपको हलका से vibrate feed होगा जो कि काफी awesome वाली feeling है जो provide करता है कुछ आप इस तरीके से slide कर सकते हो या फिर इस तरीके से कहाँ पर जाना है डैक उस आइकन को उपर tap कर तो वो आपको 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 लेकर चला जाएगा कुछ इस तरीके से आप जो switch कर सकते हो इधर से उधर तो यह मुझे काफी ज़र अच्छा लगा जो इसका रिसेंट पैनल यहाँ पर जो तिया गया है इसके इस्कीन सूट का जो style है वो भी अलगा सा चेंज किया गया है तो यह भी मुझे काफी ज़रा के तक का support provide कर देता है तो आप इसले जो 4K तक यूज कर सकते हो तो नहीं बैंकिंग आप से रिगार्डिंग प्रॉलम आएगी नहीं प्लेश्टू के स्र्टिविकेशन से रिगार्डिंग आपको प्रॉलम आएगी वहीं प्लेश्टू कर पाओ गए जो कि मैं आगे आगे आपको सो करने वाला हूँ आए कि राते हैं तो यहां पर जितने भी options वोग रहा है डे टाइम यूटिलिटी यह सारे चीज़ आपको working मिलता है यहां पर आप जो parallel यूज कर सकते हो work life balance भी आपको देहने को मिल जाता है और यहां पर apps lock भी आप यूज कर सकते हो वहीं पर आ काफी अच्छा है और आज का भी जो better detail है वो telegram पर मैं fully use के बाद share कर दूँगा क्योंकि मुझे रूम काफी जादा अच्छा लगा है और टूडे से currently use करता आ रहा हूँ वहीं पर आपको face unlocking देहने को मिलता है जो की property के से काम करता है और इसका एक और plus point यह है कि जब भी आपे face unlock set करोगा और कहीं पर भी dark में हो तापकि flash light है जो up हो जाती है आपके face को recognize करने के लिए तो यह मुझे काफी ज़ादा बेटर लगा वहीं पर lockdown को option मिलता है add user मिलता ह disable panel और यहाँ पर button अगर आप इसे on रखते हो और अपने lock screen पर आते हो एक पर QS panel वो काम नहीं करेगा और देख से तो यह flash light यहाँ पर on हो रहा है ताकि आप मारे face को recognize कर सके तो यह काफी अच्छा option आपको देहने को मिल जाता है face का अगर आप dark में हो तो यह काफी अच्छ इसे काम करता है बट अभी फिलाल यह bug है तो में भी next update में फिक्स हो जाएगा बट अभी फिलाल के लिए सिर्वर से आप fingerprint यूज कर सकते हो लेकिन notification के लिए swipe down नहीं कर सकते तो यह side next time improve हो जाएगा बाकि आपको यह सारा चीज है option देहने को मिल जाता है जो कि proper तरीके से working ह इनड़ाइटेन का जैसर वगर भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो no issues यहाँ पर आते हैं backyard चलते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है customization जहां पर आपको जो यह light effect भी दिया गया है horizontal की step का light effect चाहिए वह भी आप यहाँ पर set कर सकते हो तो भी आपको देहने को मिल जाता है सास अब हम लैप टूचेक की बात करें तो लैप टूचेक भी हमारा जो काम करता है अच्छे तरीकी से बस हलका सा डीले होता है timing वगरा को सो करने में लेकिन काम प्रोपर तरीके से जो कर जाता है वह पर इस टिटस बार में आपको जो battery percentage वगरा देखने को मिलता है जो की सही है यहाँ पर एक चीज़ की कमी लगी वह इसके video call का, Jio का call supportable है वड़ Jio साब video call है जो नहीं कर सकते हैं बागी सारी चीज़ काम है जो आप यहाँ यूज़ कर सकते हो अब आज़ते हैं यहाँ पर इसके गालरी के ऊपर जहाँ पर मैंने जो कुछ चीजा के लिए सेप की है वह है इसका बैटरी डिटेल सो यहाँ पर देख सकते हो कि 100% से यूज किया गया करीब करीब 20% के बीच में चार्जिंग की डाला गया है ताकि चार्जिंग को चिक कर सके कैसा स्पीड मिल रहा है जहाँ पर आप देख पावे सबसे जाए टिक टॉक है फेस्टॉक है और बाकि अज़र चीजे है तो यह घ अगड़कर की कर ब Aggrav अच्छा मिलेगा यह चारजिंग के टारिम का ही इaat किलिक किया गया है जहांकर आप देख तो यहां पर चार्जींग कर रहा है यहां पर चार्जींग कर रहा है तो यहाँ एस फ्क्रींन आप स्भी 2030 तो मुझे काफि एदा परे से बा कुछी अगर मेभी आपको कम ही फील हो सकती है वह है इसके लेंग्वेज क्योंकि यह जो हाइड्रिजन वैसल तो सिर्फ आपको चाहिना और यहाँ पर इंग्लीस लेंग्वेज का ही सपोर्ट डिखने को मिलता है तो इसके लिए आपको यहाँ पर असेस्विल्टी पर आना ह ग्राफिक से देखने को मिलता है HD के उपर तो यहाँ प्पजी प्यों जो मज़े से प्ले कर सकते हो मैंने भी प्ले किया है तो मुझे कोई दिक्कत पपजी कंता देखने को नहीं मिला है और इसका जो गेमिंग मूड है वह भी आपको जो अच्छा खासा है जो रिस्पांस प्रवाइट करता है और जैसे इसके नेक्ट अपडेट आते हैं मैं आप जरूर प्रवाइट करूँगा क्योंकि यह रोम काफी ज्यादा स्मूदर काफी ज्यादा लॉंगर बैट्री और प्रवाइस वाला रोम है तो वीडियो पसंद आए उतिक लाइक जरूर करें और ए प्रवाइब ओर्वाइट करें जरूर करीं